दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे हम प्रेशर स्विच के बारे में और ये भी समझेंगे कि प्रेशर स्विच के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक मैनुअली ऑपरेटेड प्रेशर स्विच है। दूसरी साइड में दोस्तों आप देख सकते हैं प्रेशर गेज रखा हुआ है, जिस पर 300 पीएसआई तक का प्रेशर मेंटेन कर सकते हैं हम। ये जो देख रहे हैं आप, एक डिजिटल प्रेशर स्विच है, जिसको हम हाइड्रोमेटिक सिस्टम में यूज करते हैं और ये पीएलसी से कंट्रोल होता है। यहाँ मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये काम कैसे करता है। ये आप देख रहे हैं हमारा हाइड्रोमेटिक सिस्टम है, जो हम अपने वॉशरूम के अंदर या अदरवाइज़ किसी भी फ्लोर पर पानी पहुंचाते हैं तो उसको हाइड्रोमेटिक सिस्टम से पानी को पहुंचाते हैं। इसके ऊपर मैं एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा कि ये कैसे काम करता है। ये आप देख रहे हैं एक डिजिटल प्रेशर स्विच लगा हुआ है और इससे जो आपको वायर दिख रही है ये हमारे पीएलसी पैनल तक जाती है। दोस्तों, अब हम समझ लेते हैं कि अगर हमारा डिजिटल प्रेशर स्विच ख़राब हो जाए तो इसकी जगह पे हम मैनुअल ऑपरेटेड प्रेशर स्विच कैसे लगा सकते हैं। इसका कनेक्शन समझने के लिए सबसे पहले हम इसका दोनों स्क्रू बाहर कर देते हैं, जो इसका आउटर कवर है इसको खोलने के लिए। मैंने दोनों स्क्रू खोल के इसका आउटर कवर हटा दिया है और आप देख सकते हैं इसके ऊपर बीच में जो एक स्क्रू लगा है, अब हम इस स्क्रू को खोलेंगे। इस स्क्रू को खोलने के बाद जो इसमें लॉक वाली पत्ती है, ये लॉक वाली पत्ती अलग निकल जाएगी प्रॉपर तरीके से। इसके बाद हम दोनों स्क्रू को टाइट कर सकते हैं कम और ज़्यादा अपना प्रेशर और रेंज को करने के लिए। यहाँ दोस्तों मैं रेंज वाले स्क्रू को लूज कर रहा हूँ तो ये साढ़े सात से छः की तरफ पहुँच गया है। और अब मैं इसका जो डिफरेंस है इस स्क्रू को लूज करूँगा, ये एक से दो की तरफ जाएगा। ऐसे करके हमें दोनों स्क्रू लूज या टाइट करके अपना प्रेशर और डिफरेंस सेट कर लेना है। जैसे यहाँ मैंने प्रेशर सेट कर रखा है छः के जी का और डिफरेंस सेट कर लिया दो के जी का। तो मेरा जो छः के जी का प्रेशर है, छः के जी के बाद लाइन में जैसे ही प्रेशर कम होकर के चार के जी होगा, अगेन मेरी फिर से मोटर ऑन हो जाएगी और फिर से छः के जी प्रेशर होते ही लाइन में मोटर बंद हो जाएगी। इसके कनेक्शन समझने के लिए आप देखेंगे आपके राइट हैंड पे एक ग्लास लगा दिख रहा है, जिसमें हमें तीन पॉइंट दिख रहे हैं, एक नंबर, दो नंबर और चार नंबर। ऊपर थोड़ा सा आप देखेंगे तो एक के साथ जो दो नंबर है ये एनसी टर्मिनल है, मीन्स एक में हमें फेस देना है तो हमें दो में फेस मिलेगा। जैसे ही हमारी मोटर कट ऑफ होगी, छः पे प्रेशर जैसे ही हमने छः सेट कर रखा है तो जैसे ही छः पहुँचेगा तो एक से सप्लाई हमें चार में मिलेगी। तो चार वाले पॉइंट को तो हमें यूज में ही नहीं लेना है, हमें सिर्फ एक नंबर और दो नंबर, सिर्फ दो ही पॉइंट यूज लेने हैं। एक में हम सप्लाई इन करेंगे और सेकंड पॉइंट से आउट कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर रिले के तीनों पॉइंट आप देख सकते हैं और यहाँ मैं आपको अब सिखाता हूँ कि स्टार्टर में इसके कनेक्शन कैसे करने हैं।
आपका कोई भी starter हो, चाहे वो आपका डी starter है, चाहे स्टार डेल्टा starter है, उसके अंदर आपको पुश बटन देखने के लिए मिलेंगे, ग्रीन पुश बटन और रेड पुश बटन। हमारी सप्लाई रेड पुश बटन से आउट होकर ग्रीन पुश बटन में जाती है और ग्रीन पुश बटन से आउट होकर सप्लाई कॉन्टैक्टर में जाती है। और आपने एक चीज़ और नोटिस करी होगी, जो रेड पुश बटन का आउटपुट पॉइंट है, आउटपुट वाले पॉइंट से सप्लाई आउट होकर कॉन्टैक्टर को होल्डिंग के लिए सप्लाई जाती है। दोस्तों, अगर आप starter का वायरिंग से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं इधर ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, यहाँ से जा कर के आप वीडियो देख सकते हैं starter से रिलेटिव। जब भी दोस्तों कभी आपको प्रेशर स्विच लगाने की ज़रूरत पड़े किसी भी starter में, आपको रेड पुश बटन से सप्लाई को आउट करना है और प्रेशर स्विच के एक नंबर पॉइंट में ले जाने हैं। दो नंबर पॉइंट से सप्लाई को आउट करके अपने कॉन्टैक्टर के ए वन में लेकर के जाना है। और एक बात और ध्यान रखनी है यहाँ पे कि जो आपका होल्डिंग वाला पॉइंट है, इस होल्डिंग वाली सप्लाई को हटा देना है। अगर आप इस सप्लाई को नहीं हटाएंगे तो आपका कॉन्टैक्टर बंद नहीं होगा, प्रेशर स्विच जब कट ऑफ कर देगा तो भी वो चलती रहेगी मोटर। उम्मीद करूंगा दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बने रहें मेरे साथ ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए।